इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आ रही है पटना से जहां एक बड़ा हाथ सा होते होते टल गया है पीपापूल से सैलानियों का जहाज डखराने से कई लोग जख्मी हो गए मौके पर अफरत तफरी का माहौल है सान्य प्रिश्यासन की टीम मौके पर पहुँची है सैलानियों को सुरक्षित बाहर निकाला जा रहा है गटना पटना के आलमगंज थाना इलाखे के कच्ची दरगाह की है जहां पीपापूल से सैलानियों की जहाज डखराने से अफरत तफरी मची हुई है कई सैलानियों की चोटिल होने की सूचना मिल रही है मेली जानकारी के मुताबिक गंगा नदी में सैलानियों की एक जहाज चल रही थी इस दोरान जहाज कच्ची दरगाह के पास पीपापूल से टकरा गई पताया जा रहा है कि कई सैलानियों को चोट आई है जाज के टक्राने से पीपा पूल ध्वस्त हो गया है पूल पर आवाजा ही ठप हो गई है आलमवंज थाना से मिली सूचना के अनुसार विल्हाल परिचालन बंध है जहाज कुपुल से निकाला जा रहा है सभी सैलानियों को सुरक्षित बाहर निकाला गया है कुछ सैलानियों को चोटे आई हैं जिनका इलाज कराया जा रहा है स्भाइब कर रहा है कर तो नहीं हुआ कि प्राप नहीं प्रूड़ कि नहीं हुआ है पहले एता है कि अच्छूड़ा है झाल झाल